Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर की, जो सभी एग्जाम में पूछा जाता है, नंबर एनालॉजी की। ठीक है दोस्तों, लॉजिक आपको बढ़िया बढ़िया देखने को मिलेंगे, इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका, देखिए छः का रिलेशन आपको पैंतीस से है तो नौ का रिलेशन क्या होगा। अब यहाँ पर तो आपको एक सिंपल सा लॉजिक मिल जाएगा कि छः से पैंतीस कैसे बनेगा। अगर आप यहाँ पर छः का स्क्वायर कर दें सीधा सीधा कितना होता है छत्तीस, और उसमें से क्या करते हैं माइनस वन, तो आपको क्या मिल जाएगा पैंतीस मिल जाएगा। सीधा सीधा लॉजिक। ऐसे यहाँ पर क्या करेंगे आप, नौ है तो नौ का स्क्वायर कर दो कितना हो जाएगा इक्यासी, और यहाँ इक्यासी में से माइनस वन कर दो कितना मिल जाएगा अस्सी। अस्सी किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में आपका आंसर आ गया। क्लियर दोस्तों। तो ये एक आप सिंपल सा सवाल था जो मैंने यहाँ पर रखा है, सिंपल सा सवाल। अब इस सवाल के बाद में जब आप आगे बढ़ेंगे तब आपको लॉजिक वाले सवाल सीखने को मिलेंगे। ठीक है, ये एक बेसिक सवाल था, सिंपल सवाल था। ठीक है दोस्तों, जहां से हमने शुरुआत की है वीडियो की। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है पाँच का रिलेशन पचास से है, सात का रिलेशन क्या बनेगा। अब दोस्तों लॉजिक वाले सवाल शुरू हो चुके हैं। ठीक है, अब इसमें आप अपना लॉजिकल बनाइए क्या पाँच से पचास कैसे बनेगा, मतलब पाँच का रिलेशन हमें पचास से बनाना है, कैसे बनेगा। ठीक है, ना तो पाँच का क्यूब होता है ना ही स्क्वायर होता है। ठीक है, तो कैसे बनेगा, वही ट्रिक आपको यहाँ पर लगाना है। देखिए मैं आपको एक बात हमेशा बता देता हूँ, जब आपका छोटी संख्या का रिलेशन बड़ी संख्या में जा रहा हो तो वहाँ पर क्या होता है, या तो स्क्वायर होगा, अगर स्क्वायर से भी बड़ी संख्या में है तो क्यूब होगा या फिर मल्टीपल होगा। ठीक है, मल्टीप्लाई स्क्वायर और क्यूब, जब बड़ी संख्या पर कैसे पहुंचेंगे आप, बड़ी संख्या पर दोस्तों स्क्वायर करके पहुंच सकते हैं, क्यूब करके और मल्टीप्लाई करके। अब देखिए पाँच से हमें पहुंचना है यहाँ पर एक सौ पचास पर, कैसे पहुंचेंगे। अगर मैं यहाँ पर दोस्तों क्या करूँ, पाँच का क्यूब करूँ, कितना होता है एक सौ पच्चीस, लेकिन मुझे तो एक सौ पचास चाहिए। क्यूब कर भी के नहीं पहुँचे, हमने क्यूब कर लिया तब भी नहीं पहुँचे, स्क्वायर कर लेते हैं एक बार। अगर पाँच का स्क्वायर भी कर दें कितना होगा पच्चीस, और दोनों को जोड़ दें तो कितना हो जाएगा एक सौ पचास। हो क्या रहा है क्वेश्चन में, एक बार तो क्यूब हो रहा है, एक बार स्क्वायर। वही ट्रिक दोस्तों आप यहाँ पर लगाएंगे। एक बार क्या करेंगे दोस्तों, सात का क्यूब कर दीजिए, कितना होता है तीन सौ तैंतालीस होता है। क्लियर है दोस्तों, कितना होता है तीन सौ तैंतालीस, यहाँ पर एक गलत लग गया है, तीन सौ तैंतालीस होता है सात का क्यूब। और एक बार क्या करना है हमको, सात का स्क्वायर करना है। ठीक है, सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास। दोनों को दोस्तों अगर हम जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा तीन और नौ बारह, बारह का दो कैरी का वन, चार और चार आठ, कैरी का वन कितना हो जाएगा नौ, और ये कितना हो जाएगा तीन, तो तीन सौ बानवे हो जाएगा आपका सही answer option number D. Clear दोस्तों, बात समझ में आ गई। तो लॉजिक अब आपको देखने को मिलेंगे, बस आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए, बहुत बढ़िया बढ़िया लॉजिक है। क्लियर है, मैं उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, छः का रिलेशन है 180 से, तो 10 का रिलेशन यहाँ पर क्या बनेगा। अब दोस्तों दिमाग लगाइए कि छः का रिलेशन आपका 180 से कैसे बन सकता है, छः से आप 180 पर कैसे पहुंच सकते हैं। अगर मैं छः का स्क्वायर करूं तो 36 और छः का क्यूब होता है 216, तो 216 तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा 180 से। कितने से मल्टीप्लाई करूं कोई 180 हो जाए। तो यहाँ पर आपको लॉजिक सीखने को मिलेगा दोस्तों, क्लियर है। पिछले क्वेश्चन में मैंने क्या सिखाया था कि जो संख्या दे रखी है एक बार उसका क्यू कर लो, कितना होगा, छः का क्यू 216 होता है, और एक बार क्या कर लो, इसका स्क्वायर कर लो। तो हमने क्या किया था पिछले क्वेश्चन में दोनों को जोड़ लिया था, इसमें क्या करेंगे, अंतर कर लेंगे दोनों का। छः का स्क्वायर कितना होता है, 36। पिछले क्वेश्चन मैंने आपको सिखाया दोनों को जोड़ लेना है, इस क्वेश्चन में सिखाऊंगा दोनों का क्या कर लेना है, अंतर घटा देना है, बड़ी संख्या में छोटी को। तो छः में छः जाएगा जीरो आएगा, क्लियर है। और 21 में से आप 3 को घटा दीजिए 18, तो 180 आपको मिल गया। लॉजिक समझ में आया? वही लॉजिक दोस्तों यहाँ पर लगेगा। क्या करना है, 10 का क्या दीजिए क्यू, 10 का आप क्यू करेंगे कितना होता है, 1000 होता है। और एक बार क्या करेंगे, 10 का स्क्वायर कितना होता है, 10 का स्क्वायर दोस्तों 100 होता है। तो करना क्या है, इनका अंतर करना है, क्लियर है। तो दस एक हज़ार में से दोस्तों यहाँ पर हम 100 को घटा देंगे, कितना बचेगा, 900। अब 900 दोस्तों किस ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही आंसर। क्लियर दोस्तों, मैंने आपसे पहले ही कहा था बढ़िया बढ़िया लॉजिक सीखने को मिलेंगे आपको, क्लियर है। क्वेश्चन देखने में तो बहुत कठिन लगेगा, बहुत कठिन, लेकिन उसे आप इतने आसानी से बना लेंगे कि आपको पता ही नहीं चलेगा ये क्वेश्चन इतना आसान था, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, 12 का रिलेशन 150 से है, 18 का रिलेशन क्या बनेगा। मैं कहता हूं इस क्वेश्चन पर दोस्तों आप क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए इस क्वेश्चन पर, इंपॉर्टेंट, ठीक है। क्योंकि करना क्या है आपको, ये सभी क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूं आज की वीडियो में सभी को नोट कर लीजिए। बहुत अच्छे अच्छे लॉजिक हैं दोस्तों आज की वीडियो में, सभी क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या लॉजिक लगेगा आपका, 12 से 150 आपको कैसे मिलेगा। अगर देखिए सीधा सीधा आपको मालूम है, अगर आप 12 का स्क्वायर करते हैं तो कितना मिलता है, 144। यहाँ पर दे रखा है 150, तो मतलब 6 की कमी है, 6 की कमी है, तो आप इसमें क्या करेंगे, 6 प्लस करेंगे 150 मिल जाएगा। अब यहाँ पर क्या दे रखा है दोस्तों आपको 18, यहाँ पर 12 था, 12 का स्क्वायर किया प्लस 6, यहाँ पर क्या है 18, तो आप 18 का स्क्वायर करेंगे। 18 का दोस्तों आप स्क्वायर करेंगे कितना होता है, 324 होता है। अब देखिए यहाँ पर आपने 6 जोड़ा था, अगर आप यहाँ पर भी 6 जोड़ दें तो 6 जोड़ देंगे, 324 में 6 जोड़ेंगे ये हो जाएगा 330। 330 ऑप्शन में है ये रहा, 330 ऑप्शन में है ये रहा, लेकिन लॉजिक नहीं है दोस्तों कोई। लॉजिक एक और बताऊंगा मैं इस क्वेश्चन में आपको, एक और लॉजिक क्लियर है, एक और लॉजिक बताऊंगा। देखिए एक आंसर आपका आ गया ये वाला, कैसे आया, यहाँ पर 12 का स्क्वायर किया, 150 पर पहुंचना था, 6 जोड़ दिया, 150 मिल गया, ठीक है। अगर आपने यहाँ क्या किया गया, 18 का स्क्वायर किया 324, इसमें प्लस 6 कर देंगे कितना मिल जाएगा, 330 मिल जाएगा। आपने कह दिया बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो गया। अगर मैं कहूँ ये ऑप्शन आपका गलत है तो अगर मैं ये कह दूं आपका बी ऑप्शन गलत है, फिर क्या करेंगे आप, कौन सा ऑप्शन सही करेंगे? दूसरा लॉजिक समझिए। देखिए यहाँ पर क्या किया था आपने, 12 का स्क्वायर 6 जोड़ा था, ठीक है। कैसे जोड़ा है 6? 12 का स्क्वायर किया है, 12 का 2 से डिवाइड किया है, कितना मिलेगा? 6 मिलेगा, वही 6 आपने यहाँ जोड़ा है, ठीक है। इस 12 का स्क्वायर किया है आपने और एक बार 12 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 6 ही तो मिलेगा, वही 6 आपने जोड़ा है। यहाँ 18 का स्क्वायर किया है, 18 को 2 से डिवाइड करेंगे कितना मिलेगा? 9, तो 9 जोड़ेंगे ना इसमें। कैसे? 18 का स्क्वायर कितना? 324। यहाँ 12 को 2 से डिवाइड किया 6 मिला था, 6 जोड़ा है। यहाँ 18 को 2 से डिवाइड करेंगे 9 मिला है, तो इसमें आप 9 जोड़िए। क्लियर है? तो 324 में जब आप 9 जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा? 333 मिलेगा। तो आपका आंसर क्या आ गया? 333। अब आपके दिमाग में कंफ्यूजन हो गया, ये वाला ऑप्शन सही है या फिर ये वाला ऑप्शन सही है, यही तो कंफ्यूजन हो गया। मैं आपको दोस्तों क्या सिखाना चाह रहा हूँ वीडियो में, मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ कि लॉजिक को समझिए, लॉजिक को, ठीक है। SSC में आपसे क्वेश्चन पूछा, ये वाला आंसर भी दे दिया, ये वाला आंसर भी दे दिया। अब कुछ लोग तो इस पर करके आएंगे, कुछ लोग इस इस लॉजिक को भी पकड़ लेंगे, कुछ लोग इस लॉजिक को भी पकड़ लेंगे कि दो से इसमें डिवाइड करेंगे छः हो रहा है, छः जोड़ रहा है। क्लियर है? यहाँ से भी दो से हम डिवाइड करके देख लेते हैं तो नौ आ रहा है, नौ जोड़ने से क्या हमारा आंसर आ रहा है? आ रहा है। तो दो लॉजिक आपको मिल गए, लेकिन आपका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? क्योंकि यहाँ पर हमारा सीधा सीधा लॉजिक बन रहा है। अगर हम 12 को 2 से डिवाइड करेंगे 6 मिलेगा, 6 यहाँ पर जोड़ रहा है। डायरेक्टली 6 जोड़ने को यहाँ पर नहीं कह रहा है, किसी लॉजिक से कह रहा है। वो लॉजिक आपने पकड़ लिया, 2 से 12 को डिवाइड किया 6, 6 जोड़ दिया, 2 से 18 को डिवाइड किया 9, 9 को जोड़ दिया, तो 333। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर है 49, 169, 78, यहाँ पर क्या आएगा? अब देखिए ये क्वेश्चन बिल्कुल भी कठिन नहीं है, बिल्कुल भी कठिन नहीं है। अगर आप लोग प्रैक्टिस करते हैं तो ऐसे सॉल्व क्वेश्चन को बड़ी ही आसानी से सॉल्व कर देंगे। देखिए कैसे, यहाँ पर क्या है 49, यहाँ पर क्या है 169। आपको मालूम है 169 क्या होता है दोस्तों, 13 का स्क्वायर होता है। तो आपको 13 कैसे मिलेगा? यहाँ पर क्या देखा 4 और 9, अगर आप 4 और 9 को प्लस कर दें तो आपको क्या मिल जाएगा, 13 मिल जाएगा। तो 13 का स्क्वायर हो गया। ऐसे ही क्या करें, आपको 7 और 8 को प्लस कर दीजिए यहाँ पर, क्लियर है। तो 7 प्लस एट कितना हो जाएगा दोस्तों, 7 प्लस एट हो जाएगा आपका 15। तो 15 का स्क्वायर कर दीजिए, कितना होता है 225, तो यहाँ पर आपका 225 आ जाएगा। समझ में आ गई दोस्तों बात। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 6 का रिलेशन दोस्तों 27 से है तो 12 का रिलेशन यहाँ पर क्या बनेगा, ठीक है। 6 का रिलेशन किससे है दोस्तों, 27 से, वही रिलेशन 12 का बनेगा यहाँ पर। तो आपको यही ट्रिक लगाना है, लॉजिक को पकड़ना है कि 6 का रिलेशन 27 से कैसे बन सकता है, ठीक है। अब देखिए आपको यहाँ पर क्या दे रखा है 6, अगर आप इस 6 को 2 से डिवाइड कर दें तो कितना मिलेगा 3, ठीक है। और इस 3 का कर दें क्यूब तो आपको 27 मिलेगा।
लॉजिक समझ में आया? ऐसे यहाँ पर क्या है, बारह, बारह को दो से डिवाइड करें क्या मिलेगा, छः, और छः का कर दे क्यू तो क्या मिलेगा, दो सौ सोलह। क्या ऑप्शन में दो सौ सोलह है? बी ऑप्शन में दो सौ सोलह है, यही हो जाएगा आपका सही आंसर। लॉजिक पकड़ में आया दोस्तों? देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप नंबर एनालॉजी की जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको क्लियर होगा। अगर आप इसकी प्रैक्टिस को छोड़ देते हैं तो भूल जाएंगे लॉजिक को। प्रैक्टिस करते रहिए दोस्तों, ताकि जब कभी आपका एग्जाम हो तो दो सेकंड में आप क्वेश्चन को उड़ा दें। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ रही है? इसीलिए जिस एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसकी तैयारी करते रहिए, बिल्कुल भी आलस मत करिए कि एग्ज़ाम हमारा बहुत दूर है, एग्ज़ाम बहुत दूर है, तैयारी कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रही है बात? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, चार का रिलेशन दोस्तों सिक्सटी नाइन से है तो नौ का रिलेशन क्या होगा? अब चार का रिलेशन सिक्सटी नाइन से दोस्तों कैसे बन सकता है? आप चार से सिक्सटी नाइन पर कैसे पहुंच सकते हैं? स्क्वायर करके, क्यूब करके या फिर मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो चार का अगर हम क्यूब करें, चार का अगर मैं क्यूब करता हूं कितना होता है, चौंसठ। आपको चाहिए उनसठ, तो यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों, पाँच जोड़ना पड़ेगा तभी तो आपको उनसठ मिलेगा, ये फिफ्टी सिक्सटी नाइन। क्लियर है, समझ में आ रही है बात? चार का क्यूब किया चौंसठ, पाँच जोड़ा तभी तो ये सिक्सटी नाइन मिलेगा। अब यहाँ पर लॉजिक को समझिए, ठीक है। नौ है तो आप क्या करेंगे, नौ का भी कर दीजिए क्यू। अब जब आपने नौ का क्यू किया तो नौ का क्यू आपको पता है कितना होता है। नौ का क्यू दोस्तों होता है आपका सात सौ उनतीस। कितना होता है नौ का क्यू होता है दोस्तों, सात सौ उनतीस। अब सात सौ उनतीस होता है, अगर मैं इसमें यहाँ पाँच जोड़ा था, अगर मैं यहाँ भी पाँच जोड़ दूँ तो कितना हो जाएगा, सात सौ चौंतीस। सात सौ चौंतीस तो ऑप्शन में ही नहीं है। यहाँ पाँच जोड़ा है, अगर मैं यहाँ भी पाँच जोड़ूँ तो सात सौ चौंतीस तो ऑप्शन में ही नहीं है, तो हमारा पाँच यहाँ पर नहीं जोड़ा जाएगा। यही लॉजिक मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर पाँच जोड़ा है तो ज़रूरी नहीं है यहाँ पर भी पाँच जोड़ा जाएगा। इसीलिए मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था जब आपका आंसर यहाँ पर तीन सौ तीस आया था कि यहाँ पर छः जोड़ा गया है तो ज़रूरी नहीं है दूसरी जगह भी छः आएगा। लॉजिक को पकड़ना चाहिए। चार है, चार से एक बढ़ा करके जोड़ा गया है प्लस वन करके यहाँ पर, ठीक है। नौ है तो यहाँ पर भी प्लस वन करके मैं जोड़ दूँ तो कितना जोड़ूंगा, दस जोड़ूंगा। तो सात सौ उनतीस में जब दस जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, सात सौ उनतालीस। आप देखिए सात सौ उनतालीस ऑप्शन में है तो डी ऑप्शन में है, ये हो गया आपका सही आंसर। उम्मीद करता हूँ लॉजिक आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्लियर हुई बात? अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आठ का रिलेशन दोस्तों किससे है, दो सौ छप्पन से। वही रिलेशन बारह का यहाँ पर बनेगा। तो आठ से दो सौ छप्पन पर आप कैसे पहुँच सकते हैं दोस्तों? आठ से पहुँचना है आपको कहाँ पर, दो सौ छप्पन पर, ठीक है। तो आठ से दो सौ छप्पन पर कैसे पहुंच सकते हैं? अगर देखिए आप क्या करें, यहाँ पर आठ का स्क्वायर कर दें तो आपको सीधा सीधा पता है चौंसठ होता है।
आपको पहुंचना है कहां पर, दो सौ छप्पन पर। दो सौ छप्पन पर कैसे पहुंचेंगे, चौंसठ का मल्टीप्लाई अगर आप चार से करेंगे तो कितना होता है, दो सौ छप्पन होता है। चार चौके सोलह का छः, कैरी का वन, चार छः चौबीस और कैरी का वन कितना हो जाएगा, पच्चीस। तो चौंसठ का मल्टीप्लाई यहाँ पर कितने से हुआ है, चार से। क्लियर है। आठ का स्क्वायर किया था, यहाँ पर क्या करेंगे, बारह का स्क्वायर कर लेते हैं। कितना होता है बारह का स्क्वायर, एक सौ चौवालीस। अब यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई किया, अगर मैं यहाँ भी चार से मल्टीप्लाई करूँ क्या आंसर आ जाएगा, करके देख लेते हैं। चार से मल्टीप्लाई, पहले मैं चार से मल्टीप्लाई करके देखता हूँ। चार चौके सोलह का छः, कैरी का वन, चार चौके सोलह, कैरी का वन कितना हो जाएगा, सत्रह, कैरी का वन, चार एकम चार, कैरी का वन कितना हो जाएगा, पाँच। तो फाइव सेवन सिक्स, क्या फाइव सेवन सिक्स किसी ऑप्शन में है? नहीं है, तो ये आपका आंसर यहाँ पर नहीं होगा। मतलब ये है कि चार से मल्टीप्लाई यहाँ पर नहीं होगा। क्लियर है। बारह का स्क्वायर है तो आपने बारह का स्क्वायर किया, एक सौ चौवालीस मिला। यहाँ चार से मल्टीप्लाई हुआ है तो यहाँ चार से मल्टीप्लाई नहीं होगा। मैंने आपको क्या बताया था पहले क्वेश्चन में, इसको अगर आप दो से डिवाइड करेंगे क्या मिलेगा, चार, तो चार से यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है। इसको आप दो से डिवाइड करेंगे कितना मिलेगा, छः, तो यहाँ पर हम कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, छः से करेंगे। ये क्वेश्चन मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, ये ट्रिक आपको बार बार बता रहा हूँ, ये लॉजिक मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ ताकि कोई गलती ना हो। तो छः चौके चौबीस का चार हो जाएगा, कैरी का कितना हो जाएगा दो, छः चौके चौबीस और कैरी का दो छब्बीस, छब्बीस का छः फिर से कैरी का दो, छः कम छः और कैरी का दो कितना हो जाएगा आठ, तो आठ सौ चौंसठ हो गया आपका आंसर। किस ऑप्शन में है, आठ सौ चौंसठ बी ऑप्शन में मैच कर रहा है, यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गया क्वेश्चन। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है एक सौ चौवालीस का रिलेशन आपका कितने से है, ट्वेंटी थ्री से है, तो वन नाइन्टी सिक्स का रिलेशन क्या बनेगा। अब इतनी बड़ी संख्या का रिलेशन आपका छोटी संख्या से दे रखा है और एक सौ चौवालीस आपको पता है क्या होता है, बारह का स्क्वायर होता है। आपको मालूम है एक सौ चौवालीस क्या होता है, बारह का स्क्वायर यहाँ पर दिया गया है, लेकिन तेईस तो किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है, हमको चाहिए तेईस, तो तेईस आपको कैसे मिल सकता है, कितने का स्क्वायर किया दोस्तों, बारह का, तो बारह लिख लीजिए। अगर मैं बारह का मल्टीप्लाई दो से कर दूं और उसमें से माइनस वन कर दूं तो कितना मिलेगा, बारह दूने का चौबीस और माइनस वन कर दूं तो कितना मिलेगा, तेईस मिल जाएगा। आपको यहाँ पर तेईस दे रखा है। समझ में आई बात? जिस बारह का स्क्वायर हो रहा है उसी बारह का दो से मल्टीप्लाई कर दो और माइनस वन कर दो, आपको मिल जाएगा आपका आंसर। ठीक है, वही यहाँ पर कीजिए। यहाँ पर दे रखा one ninety six, one ninety six कितने का स्क्वायर होता है, चौदह का स्क्वायर। चौदह का स्क्वायर होता है तो क्या करेंगे, देखिए बारह का स्क्वायर किया था तो बारह का मल्टीप्लाई दो से, चौदह का स्क्वायर किया है तो चौदह का मल्टीप्लाई दो से करेंगे और माइनस क्या करेंगे, यहाँ पर भी वन। चौदह दूनी कितना होता है, अट्ठाईस होता है, माइनस कर दूंगा वन तो कितना मिलेगा, सत्ताईस। आपका यहाँ पर क्या आना चाहिए, सत्ताईस आना चाहिए। किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में, तो डी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपका सही आंसर। क्लियर हुई दोस्तों बात? मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।